प्रभास इन दिनों अपनी आने वाली मोस्ट आवेटेट फिल्म यानि की जान को लेकर काफी चर्चाओं में है जो की लगभग लगभग कम्प्लीट हो चुकी है यानि कि इस फिल्म को तो इसी साल सिनेमा घर में रिलीज होना था लेकिन अब बताया जा रहा है कि इस फिल्म का जो रिलीज डेट है वो इस साल से निकल के अगले साल चला जागए यानि कि दो हजार एकिस में ये फिल्म सिनेमा घर में आएगी वहसा आप मों बता दू कि इस जानकारी सामने आ चुकी है कि भीया उनकी 21 फिल्म जो है वो 2022 में सिनेमा घर में आएगी यानि कि ओफिशली ये बात बता दी गई है इस फिल्म के बारे में बता दिया गया है इस फिल्म के मेकर से यानि कि नाग अस्विन के द्वारा यानि कि नाग अस्विन के ही बैनर तहत ये फिल्म बनेगी और इस फिल्म को डिरेक्ट करेंगे अश्विन दत तो भाई अश्विन दत तो आपको यादे हुगा कि हाल फिलाद में उन्होंने महानती जैसी बहतरीन फिल्म देखी और अस्मिंदत ने इस फिल्म को लेकर कहा भी था कि वो प्रभास को लेकर एक बहुती बैटरिंग कहानी लिख रहे हैं और इसके लिए उन्होंने प्रभास को भी कन्विंस कर लिया है ख़बे तो यही आ रही है कि जैसे लॉकडाउन खतम होता है यानि कि अक्टूबर के महिने से इस फिल्म का प्री प्रोडक्शन का काम चालो हो जाएगा और उसके बाद यह फिल्म फ्लोर पर चली जाएगा यानि कि शूटिंग के लिए चली जाएगा और 2022 में यह फिल्म हमनों सिनेमा घर में देख सकते हैं तो आप अपने कमेंड के मादे में समय जरू बताएगा कि यह फिल्म जब सिनेमा घर में आएगी तो भाई कितना धमाल मचाएगी और वाईसा आपको बता दू कि महानती को मैं देखना चाहता हूँ अभी तक मैं इस फिल्म को देख नहीं पाया हूँ अपने कमेंड के मादे में समय जरू बताएगा तो बॉलिवूड और टॉलिवूड से जुड़े और भी कई सारे खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल बॉलिवूड वारिल कलेज को लाइक और सब्ट्राइब करना ना बूले और हमारे अपडेट्स को जानने के लिए बेल आकिन को जर्द बाए